दोस्तों Total solution milan में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज का video एक डीसी फ़ैन के ऊपर, जो कि इंडक्शन में ये फ़ैन चलता है दोस्तों। 18 वोल्ट का सप्लाई से ये फ़ैन घूमता है, तो ये फ़ैन पूरा डेड है। तो दोस्तों आज हम खोल के देखेंगे इस फ़ैन के अंदर आ, क्या रहता है, इसका बनावट क्या है और इसको कैसे हम रिपेयर कर सकते हैं। तो ये देखिए मल्टीमीटर की मदद से हमने वोल्टेज को नाप लिया है। तो इसमें 12 वोल्ट है, 12 वोल्ट हम इसमें इन कर रहे हैं। तो इन करने पे फ़ैन घूमना चाहिए था, लेकिन ये फ़ैन घूम नहीं रहा है। तो दोस्तों इस फ़ैन क्या ख़राब हो जाता है, इसका रिपेयर हो नहीं पाता है। तो आज हम पूरा जो है इस फ़ैन को खोलेंगे, खोल के इसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे, देखेंगे इसके अंदर कौन-कौन सा जो पार्ट्स रहता है दोस्तों। तो दोस्तों मेरा चैनल का video अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए नया नया video के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों इस फ़ैन के पिछले हिस्से में देखिए एक प्लास्टिक का लॉक बना रहता है और उसके बाद एक छोटा सा रबर का जो वाशर जैसा लॉक रहता है दोस्तों। ये देखिए ये प्लास्टिक वाला लॉक है। आप इसके इसको हम थोड़ा सा खींचेंगे तो बाहर निकल जाएगा। तो ये देखिए ये जो फ़ैन का ब्लेड है इसके साथ जो मैग्नेट आता है और बाकी का जो बॉडी है इसके साथ देखिए आ, हमारा कॉइल वगैरह रहता है, जो कि आप कह सकते अगर आ, फ़ैन में जैसा आर्मेचर रहता है वैसा टाइप का। तो इसमें एक पुली लगा हुआ है, उसको हम थोड़ा सा ठोक के बाहर निकाल लेंगे, तब जाके हमारा जो सर्किट है वो बाहर निकल आएगा दोस्तों, नहीं तो इस सर्किट को हम देख नहीं पाएंगे। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके ठोकना पड़ेगा। तो दोस्तों ये फ़ैन जो है बहुत ही जाम है, इतना टाइट है, तो इसका पुली भी बहुत टाइट था, तो ये बाहर निकल नहीं पाएगा, शायद टूट सकता है। तो ये देखिए ये जो है बॉडी के साथ देखिए टूट गया है, कोई बात नहीं, इसमें हम फेविक्विक से जोड़ देंगे तो बिल्कुल सही हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा कि ये टूट गया है आप लोगों को। तो इसको हम रिपेयर करेंगे तो इसके अंदर क्या ख़राब होता है, क्या कौन सा चीज़ है दोस्तों, वही हम देखेंगे। तो ये देखिए ऐसे करके जोड़ने से जुड़ जाएगा। तो इसके अंदर ये देखिए एक जो हमको दिख रहा है एक Hall Senser इसके अंदर रहता है दोस्तों, जो कि मैग्नेटिक एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो इसी Hall Senser के अंदर बहुत सारा जो सर्किट एक साथ जुड़ा रहता है, इसीलिए इसको Integreted Hall Senser कहते हैं दोस्तों। इसके अंदर जो है दोस्तों ड्राइवर रहता है और इसके अंदर सेंसर रहता है और भी आ, बहुत सारा काम करता है ये दोस्तों। आ, इसके अंदर ऑन चिप Hall Senser भी इसको कहते हैं दोस्तों। इसके अंदर चार पांच ऐसा कुछ सर्किट रहता है दोस्तों, जो कि मैग्नेटिक एनर्जी को एक तो कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिक एनर्जी में, दूसरा जो है आ, इसके अंदर जो ड्राइवर रहता है, ड्राइवर जो सेंसर रहता है, ऐसा बहुत सारा जो है कंपोनेंट लेके इसमें इसके अंदर ये बना हुआ है। तो इसका नंबर है दोस्तों A H four seven seven. तो यही ज़्यादातर ख़राब हो जाता है दोस्तों और फैन बंद हो जाता है। अगर आप इसको चेंज कर देते हो तो ये डीसी फैन बिल्कुल सही हो जाएगा इसमें और कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये जितना भी ब्रासलेस डीसी मोटर रहता है दोस्तों, उसमें इसी जो Hall Senser का यूज़ होता है, Integreted Hall Senser, इसको एक ट्रांजिस्टर भी कह सकते हो। तो इसके अंदर हम शॉर्ट को चेक कर रहे हैं, इसका जो एक नंबर पिन पॉजिटिव है और चार नंबर पिन जो है दोस्तों नेगेटिव है और बीच वाला दो पिन दोस्तों आउटपुट का पिन है। तो इसका जो नेगेटिव और पॉजिटिव पिन में हमको जो ओम से वो थोड़ा कम दिख रहा है और हम नज़दीक से इसको दिखाएंगे तो थोड़ा सा आपको फूटा हुआ दिखेगा। देखिए, ये देखिए, ये फूटा हुआ दिखेगा। तो इसको हम क्या करेंगे, चेंज करेंगे। इसको हम चेंज करके इस सर्किट में अगर लगा देते तो ये सर्किट बिल्कुल सही से काम करेगा और हमारा डीसी फैन जो है दोस्तों ये बहुत ही अच्छे से घूमने लगेगा। तो इस Hall Senser, Integreted Hall Senser का जो पिन आउट हमने दे दिया है, एक नंबर पिन जो है पॉजिटिव अठारह वोल्ट इन होगा और चार नंबर पिन से नेगेटिव वोल्टेज इन होगा और दो नंबर और तीन नंबर वोल्ट जो है दोस्तों वो आउटपुट होगा। तब कॉइल कॉइल में जाएगा और कॉइल में जाने के बाद जो है दोस्तों हमारा जो फ़ैन है वो चालू हो जाएगा। तो ये देखिए जो बीएलडीसी फ़ैन जैसे काम करता है वैसा ही कुछ आ, ये काम करता है दोस्तों। तो हमने इस सेंसर को बैठा दिया है। अभी चारों लेग को हम सोल्ड कर देंगे। और इसके अंदर लगभग ये जो Integreted Hall Senser इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा आ, जो है सर्किट एक साथ बना हुआ रहता है। इसके अंदर सेंसर रहता है और इसके अंदर तो दोस्तों इसके अंदर जो मतलब इलेक्ट्रिक एनर्जी जो बनाता है, इसके अंदर जो मैग्नेटिक एनर्जी है उसको इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए इसके अंदर एक एम्पलीफायर भी होता है। और इसके अंदर दोस्तों हीट को सेंस करने के लिए भी सर्किट रहता है और ओवर हीट को भी सेंस करने के लिए इसके अंदर सर्किट रहता है दोस्तों। और इसमें ऐसा कुछ बहुत सारा जो है सर्किट रहता है, इसमें ड्राइवर सर्किट भी रहता है। तो बहुत सारा सर्किट को एक साथ मिला के जो है ये Integreted Hall Senser बना रहता है दोस्तों। और इसी कारण जो है इसको बहुत सारा काम में लगाया जाता है। इसके ये सेंसर को बाइक में भी यूज़ किया जाता है दोस्तों। और हमारा जो डीसी फ़ैन रहता है दोस्तों, इसी डीसी फ़ैन में भी इसका यूज रहता है। और बहुत सारा जो काम पे ये जो हेल सेंसर है, Integreted Hall Senser, इसको यूज़ किया जाता है। तो ये देखिए पूरा, ये देखिए मेरा जो है ये हेल सेंसर ख़राब था, इसका जो फ़ैन का, मेरा डीसी फ़ैन का, और मेरा डीसी फ़ैन खोलते खोलते टूट गया। तो कोई बात नहीं, इसको हम अच्छे से बैठा देंगे तो पता भी नहीं चलेगा कि ये टूटा हुआ था। तो हम इसको अच्छे से बैठा लेते हैं। अब इसके ऊपर जो है फ़ैन का जो ब्लेड है दोस्तों, जिसके अंदर मैग्नेट बना हुआ रहता है, तो उसको हम बैठा देंगे। आप देखिए इसका जो दोनों वायर है नेगेटिव और पॉजिटिव का, इसमें हम 18 वोल्ट तो नहीं है मेरे पास, 12 वोल्ट का सा, सा, सप्लाई देने से फ़ैन हमारा ये देखिए घूमने लग गया। तो दोस्तों जो डीसी फ़ैन रहता है दोस्तों, ये जो इंडक्शन का फ़ैन रहता है, ये बिल्कुल ख़राब होता नहीं है कि आप इसको रिपेयर कर नहीं पाओगे। तो आप चाहते हो तो इसको ज़रूर रिपेयर कर सकोगे। इसके अंदर दोस्तों आम, कुछ कुछ फ़ैन में और थोड़ा ज़्यादा जो है सर्किट में कंपोनेंट रहता है, किसी में ट्रांजिस्टर रहता है और रजिस्टर का यूज़ होता है और उसमें डायोड का यूज़ होता है। और जो है ये Integreted Hall Senser का यूज़ होता है। तो इतना सा कंपोनेंट इसमें यूज़ होता है, वो आप बहुत ही आसानी से उसको चेंज करके आप इसका रिपेयर कर सकते हो। तो हमारा video अच्छा लगे तो ज़रूर चैनल को लाइक कर देना। Okay, thank you.